CDP बाल मनोविज्ञान Top-100 की सीरीज़ है ये, और ये इसकी फर्स्ट सीरीज़ है specially for UP TET and super TET और सभी स्टेट के टेट के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, <clears throat> गर्भ में बालक को, गर्भ नहीं है सॉरी यहाँ गर्भ है तो टाइपिंग मिस्टेक है, गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? और इसका आंसर होगा 280 दिन, यानी 280 डेज़ लगते हैं गर्भ में बालक को विकसित होने में। सेकंड क्वेश्चन है, नवजात शिशु का भार कितना होता है? तो इसका आंसर होगा नवजात शिशु का भार होता है आठ पाउंड। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एक पाँचवीं कक्षा के कक्षा रूटीन में होने चाहिए और एक पाँचवीं कक्षा के कक्षा रूटीन में क्या होने चाहिए, मतलब कितने मिनट के होने चाहिए पीरियड्स? तो प्रत्येक पैंतालीस मिनट के पाँच पीरियड्स यहाँ पर होने चाहिए। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, ये अवस्था कौन सी होती है? तो ये अवस्था होती है हमारी सात से बारह वर्ष की अवस्था। ये देखिए सात से बारह वर्ष की अवस्था होती है। अब आपको कमेंट बॉक्स में, कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि ये अवस्थाएँ किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा दी गई हैं। ये इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और अमूर्तता मतलब होता है जिसको हम छू नहीं सकते, और मूर्त मतलब होता है जिसको हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो आपको ये बताना होगा कि ये अवस्थाएँ किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा दी गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, खिलौनों की आयु कहा जाता है। खिलौनों की आयु किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को। खिलौने की आयु जो होती है वो होती है पूर्व बाल्यावस्था। और आपको मैं बता दूं कि ये जो ये सारे क्वेश्चंस हैं ये मोस्टली previous years में आए हुए क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप बहुत केयरफुली देखिएगा। आगे के लिए आपके आने वाले यूपी टेट और एस्टेट भी शायद आएगा इस बार, तो उसमें काम आएंगे। और ये जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है ये काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि खिलौनों की आयु और एक होती है खेलने की आयु, तो इनमें पूर्व बाल्यावस्था की शैशवावस्था, ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ये खिलौनों की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ है, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि आधारित है। किस पर आधारित है शिक्षण की खेल विधि? तो शिक्षण की खेल विधि हमारी आधारित है, आधारित है विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। विकास और वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर, ये इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, अत्यधिक दबाव और तनाव का काल, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन।
for UP TET, super TET and all state के टेट के लिए है। ये कि अत्यधिक दबाव और तनाव का काल किसको कहा जाता है? और the right answer of this question is किशोरावस्था, मतलब एडोलेसेंस। किशोरावस्था को हम लोग अत्यधिक दबाव तो तनाव की अवस्था कहते हैं। इनको और भी अवस्थाओं के नाम से जाना जाता है, जैसे इसमें आ, मतलब आ, तूफान तूफानों का काल, इस तरीके से काफ़ी सारे इसमें और भी मतलब काफ़ी सारी शारीरिक चेंजेस भी होते हैं और आपके मनोवैज्ञानिक चेंजेस भी होते हैं, मतलब काफ़ी इसमें बदलाव होते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट अवस्था आप कह सकते हैं कि इससे इससे एक क्वेश्चन बन ही जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, किसके विचार से शैशवावस्था में बालक में प्रेम की भावना काम प्रवृत्ति पर आधारित होती है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में आया हुआ क्वेश्चन है और एक ही टेट में नहीं, मतलब अदर स्टेट्स के भी टेट में आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर होगा फ्रायड। किसके विचार? फ्रायड ने कहा था कि जो शैशवावस्था में बालक की जो प्रेम भावना होती है वो काम प्रवृत्ति पर आधारित होती है। ये सिर्फ एक फ्रायड जी ही ऐसे थे जिन्होंने ये बोला था। तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, आप इसको स्टार लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, पूर्वाग्रही किशोरी किशोर किशोर किशोरी अपनी डैश के प्रति कठोर होते हैं, के प्रति कठोर होते हैं। तो किसके प्रति कठोर होते हैं? तो पूर्व जो होते हैं वो अपनी समस्या के प्रति कठोर होते हैं। ठीक है, इसका आंसर हो, आंसर राइट आंसर होगा समस्या के प्रति कठोर होते हैं। मैंने यहाँ पर चार ऑप्शंस नहीं दिए हैं, डायरेक्ट आपको आंसर दे दिया। अगर आप लोग कहोगे तो मैं मल्टीपल चॉइस भी बना दूंगी ताकि उसमें चार ऑप्शन दे के उसके बाद आप उसमें राइट आंसर को फिल करें। And the last question of this CDP session top ten hundred का, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल माना है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर होगा वैलेंटाइन। वैलेंटाइन ने सीख शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल माना है। और भी लोगों ने अलग-अलग नामों से काल को किया है, तो वो क्वेश्चंस मैं आगे जो आगे आने वाली सीरीज़ है उसमें ऐड कर दूंगी। तो कैसी लगी आपको ये Top-100 की जो ये फर्स्ट सीरीज़ है टॉप टेन क्वेश्चंस की, प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर batayiga ताकि आगे इसको हम और अच्छे से आपके सामने ला सकें। Thank you. Subscribe for more अगर आपको अच्छा लगा हो तो। Thank you, thanks a lot. Okay.